एक बार की बात है, दिनपुर गाउं में सोहन नाम का एक मिठाई वाला रहता था, उसकी मिठाई की दुकान पूरे गाउं में प्रसिद्ध थी, सबी उसकी दुकान से आकर मिठाई लेकर जाते थे, सोहन और उसकी पतनी सुद्ध देशी घी की मिठाई बना कर बेशते थे, जो की सबी को बहुत पसंद आती थी, मिठाई की अच्छी विक्री के कारण उसकी दुकान बहुत अच्छी चल रही थी, जिसके कारण उसको काफी मुनाफ़ा भी हो रहा था, लेकिन सोहन फिर भी अपनी कमाई से खुस नहीं था, वे और कमाई करना चाहता था, उसने बहुत सोचा और सहर जाकर एक चुम्बक का तुकड़ा लेकर आया, जो की उसने अपने तराज उपर लगा दी, जिससे वे घपला कर सके, जिसके बाद एक ग्रहक आया और उसने ए किलो जलेबी के लिए सोहन को बोला, सोहन ने चुम्बक लगा कर जलेबी तोल दी, जिससे उसको जादा मुनाफ़ा हुआ, उसने अपनी पत्नी को जादा मुनाफ़े के बारे में बताया, उसकी पत्नी ने सोहन से इसका कारण पूछा, तो उसने चुम्बक वाली बात बता उसकी पत्नी ने उसको समझाया कि यह तो ग्रहकों के साथ धोके बाजी है वैं ऐसा ना करें लेकिन सोहन कहां मानने वाला था उसने यह काम चालू रखा क्योंकि उसको बहुत ज्यादा मुनाफ़ा हो रहा था यह काम इसी तरह चल रहा था एक दिन सोहन की दुकान पर रवी नाम का एक लड़का आया उसने सोहन से दो किलो जलेवी देने को कहां सोहन ने वैसे ही जलेवी तोल कर दे दी रवी ने जब जलेवी को देखा तो सोहन को बोला ये तो कम लग रही है क्या आप इसको दुबारा तोल कर दे सकते हैं इससे सोहन गुस्सा हो गया और उसने रवी से बोला उसको बहुत काम है तुमको लेकर जाना है तो जाओ वह न रहने दो रवी ये सुनकर जलेवी लेकर चला गया लेकिन वह दूसरी दुकान में गया और उसने जलेवी को दुबारा तुलवाया जिससे उसको पता चल गया कि जलेवी आधा किलो कम थी जिसके बाद रवी एक तराजू लेकर सोहन की दुकान में गया और उसकी दुकान के बाहर तराजू रख दिया रवी ने सभी गाहँवालों को चिला कर बुलाने लगा यह देखकर सोहन डर गया रवी से बोला यह क्या कर रहे हूँ रवी ने लोगों को बताया जादू देखो आप जो भी इसमें तोलोगे वे कम हो जाएगा जब आप सोहन के तराजू में तोलोगे उसने यह करके दिखाया और इसके बाद सोहन के तराजू में लगा चुमबक लोगों को दिखाया और सारी पात बताई जिससे लोगों ने सोहन की खूब पिटाई की सोहन ने आंगे से ऐसा काम ना करने का वादा किया इस कहानी से हमें ये प्रेरना मिलती है कि हमें कभी भी लालच नहीं करना चाहिए हमारे पास जो कुछ भी है हमें उसके साथ खुश रहना चाहिए नहीं दो लिए प्रेरना चाहिए अजय करना चाहिए